हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? I hope सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आज की वीडियो में हम सीखने जा रहे हैं कोई भी चीज़ हमें चाहिए या हम अपनी लाइफ में कुछ करना चाहते हैं, ऐसे सेंटेंस हम काफ़ी यूज करते हैं। जैसे मैं अपनी लाइफ में कुछ बनना चाहता हूँ, मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ, मुझे एक नई कार चाहिए, ऐसे सेंटेंसेस बोलते हैं। तो इस वीडियो में हम ऐसे ही सेंटेंसेस सीखने वाले हैं। वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। जैसे ये वांट है, वांट मतलब होता चाहिए और वांटेड होता चाहिए था। वांट चाहिए, कोई भी चीज आपको अपनी लाइफ में चाहिए उसके लिए आप वांट का यूज करेंगे, और पास्ट में अगर कोई चीज चाहिए थी तो आप वांटेड का यूज करेंगे। ठीक है, देखते हैं कैसे। Subject plus want plus object. केवल इसमें ऑब्जेक्ट लगेगा, वर्ब के फॉर्म का यूज नहीं होगा, क्योंकि जो वांट और वांटेड है ये वर्ब की तरह ही काम करता है, एक वर्ब है, इसलिए ऑब्जेक्ट के साथ बनाएंगे। जैसे मुझे एक कार चाहिए, I want a car. मुझे एक पेन चाहिए, I want a pen. मुझे एक फ़ोन चाहिए, I want a mobile. ऐसे हम यूज करेंगे वांट का। अगर हमें चाहिए था, मुझे एक कार चाहिए थी, I wanted a car. मुझे एक पेन चाहिए था, I wanted a pen. अब मैं बोलूँ जैसे सब्जेक्ट प्लस वांटेड, तो जब वांटेड आ गया हमारा तो ये पास्ट को प्रेजेंट करेगा और ये प्रेजेंट को। ठीक है, प्रेजेंट में बोलेंगे हम तो वांट लगाएंगे और पास्ट में बोलेंगे तो वांटेड लगाएंगे। और जो वांट है ये हमारा वांट्स बन जाएगा कब? जब हमारा subject I, we, you, they होगा तो वांट लगाएंगे। ही, सी, इट या कोई भी नेम होगा, कोई भी नाम होगा तो हम वांट्स लगाएंगे। ये आप एडजस्ट करेंगे सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। गॉट it? आगे चलते हैं। जैसे मैंने एक एग्जाम्पल लिया, कुछ एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, देखेंगे इनको और सीखेंगे। I want freedom. Freedom होता है आज़ादी, मुझे आज़ादी चाहिए। ठीक है। I want confidence, यानी कि मुझे कॉन्फिडेंस चाहिए। I want success, success होता है सफलता, मुझे सफलता चाहिए। क्योंकि ये सारे हमारे ऑब्जेक्ट हैं, वर्ब नहीं है। ठीक है, आगे वर्ब के बारे में भी सिखाऊंगी मैं आपको, पहले इनको देख लेते हैं। I want peace of life, यानी कि मुझे अपनी लाइफ में शांति चाहिए।
I want answer, मुझे आंसर चाहिए। कोई बात पूछी तो कहते हैं कि यार मुझे इस चीज़ का आंसर चाहिए, तो कैसे बोलेंगे? I want answer this things. I want some money, मुझे कुछ पैसे चाहिए। I want some rice, मुझे कुछ चावल चाहिए। I want a new job, मुझे एक नई नौकरी चाहिए। कुछ भी आपकी लाइफ में चाहिए आपको और वो चीज़ है, वो सब हमारे वर्ब नहीं है। यानी वर्ब क्या होती है? जिसके पीछे आना, खाना, पीना, जाना आता है, वो हमारी वर्ब होती है। जिसमें वर्ब ना हो वो सेंटेंस हमारे वांट से बनेंगे, ठीक है। आई है तो वांट, अगर आ जाए यहाँ ही तो आ जाएगा wants. I wants freedom, okay, I want freedom. और यहाँ हो जाएगा he wants freedom, he wants a pen, ठीक है। समझ आया कैसे आपको बनाने हैं? ऐसे ही जब हम बात करते हैं नेगेटिव सेंटेंस की, प्रेजेंट की बात कर रहे हैं, नेगेटिव सेंटेंस की बात करेंगे तो क्या लिखेंगे हम? Subject plus do does plus want plus object, ठीक है। यानी कि मुझे आज़ादी नहीं चाहिए, I don't want freedom. मुझे सक्सेस नहीं चाहिए, I don't want success. मुझे पेन नहीं चाहिए, I don't want a pen. मुझे कार नहीं चाहिए, I don't want a car. समझ आया कैसे यूज करना है? अब हम इंटेरोगेटिव की बात करेंगे तो डू और डज आगे आ जाएगा। क्या तुम्हें फ्रीडम चाहिए? Do you want a freedom. क्या तुम्हें पेन चाहिए? Do you want a pen. क्या तुम्हें कार चाहिए? Do you want a car. ऐसे हम बोलेंगे। तुम्हें फ्रीडम क्यों चाहिए? Why do you want a freedom. तुम्हें कार क्यों चाहिए? Why do you want a car. ठीक है, समझ आया? ऐसे आप बारी बारी से प्रैक्टिस कीजिएगा। ये तो हमने प्रेजेंट में सीखा वांट का यूज। अगर हम नेगेटिव की बात करते हैं, इंटरोगेटिव की बात करते हैं, तो हमें ऐसे ही बोलना है, पहले चाहिए फिर नहीं चाहिए, क्या तुम्हें चाहिए, तुम्हें क्यों चाहिए, तुम्हें क्यों नहीं चाहिए। जो छह स्ट्रक्चर मैंने आपको सिखा रखे हैं उनके उस पर बिहाफ पे ही आपको प्रैक्टिस करनी है। ओके, अब बात आती है वांटेड को यूज करेंगे हम पास्ट में। कोई चीज़ हमें चाहिए थी, मुझे सफलता चाहिए थी, I wanted a success. मुझे एक कार चाहिए थी, I wanted a car. मुझे एक नया घर चाहिए था, I wanted a new house. ठीक है, ऐसे हम वांटेड का यूज करेंगे। जब हम नेगेटिव की बात करेंगे तो सब्जेक्ट did आ जाएगा, I did not वांटेड ऑब्जेक्ट। Did को डिडंट भी लिख सकते हैं हम। ओके, मुझे कोई चीज़ नहीं चाहिए थी, मुझे तुम्हारी बुक नहीं चाहिए थी। I didn't wanted your book. मुझे तुम्हारा फ़ोन नहीं चाहिए था। I didn't wanted your mobile या your phone. ठीक है, समझ आया डिडंट का यूज कैसे करना है। मुझे सफलता नहीं चाहिए थी। I didn't, I didn't want to success. ठीक है, वांटेड लगाना है, वांटेड वांटेड लगाना है हमें। जो भी सेंटेंस हम बोल रहे हैं उसमें वांटेड का यूज होना चाहिए और डिड का। आके आगे आपको अरेंज करना आता है कि डिड कैसे लगेगा हमारे इंटेरोगेटिव में, फिर हमारा इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव में कैसे लगेगा, और डब्ल्यू एच फैमिली के साथ हम कैसे इसको यूज करेंगे अपने कन्वर्सेशन में। ठीक है, ये आप अच्छे से बना लेंगे। अब बात आती है हमारी वांट टू। हमने सीखा वांट और वांटेड, इसमें वर्ब का यूज नहीं होता है, केवल नाउन के साथ ये बनते हैं। कोई भी चीज़ हमें चाहिए उसके अर्थ में हम वांट और वांटेड का यूज करेंगे। अब हम सीखते हैं वांट टू, चाहता है। जो भी सब्जेक्ट है, जो भी सब्जेक्ट है वो कुछ भी करना चाहता है अपनी लाइफ में, तो क्या आ जाएगा हमारा सब्जेक्ट, कर्ता, कार्य को करने वाला। जो कार्य को करने वाला है वो कुछ भी चाहता है अपनी लाइफ में, वो आएगा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। मैंने पहले भी बताया, जहां भी टू आ जाए वहां वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आएगी। और ऑब्जेक्ट, जैसे मैं पढ़ना चाहता हूं, मैं पढ़ना चाहता हूं। अब जो वांट था, टू नहीं था, तो रीड क्या होता, पढ़ना, तो उसमें हमने वर्ब की फॉर्म यूज नहीं की थी, जो वांट था वही फॉर्म का काम कर रही थी, केवल हमने ऑब्जेक्ट को यूज किया था। इसमें हम पढ़ना चाहता है, यानी कि मैं पढ़ना चाहता हूँ, मेरी इच्छा है पढ़ने की, तो subject I want to read. ठीक है, समझ में आया? जैसे मैं, जैसे मैंने बोला मैं अपनी लाइफ में कुछ करना चाहता हूं, तो कैसे बोलेंगे, I want to do something in my life. ठीक है, मैं अपनी लाइफ में पढ़ना चाहता हूँ, मैं अपनी लाइफ में english सीखना चाहता हूँ, मैं अपनी लाइफ में बाहर घूमना चाहता हूँ। जो भी आप अपनी लाइफ में करना चाहते हैं उनका यूज वांट टू से होगा। ठीक है, जैसे मैं दिल्ली जाना चाहता हूँ, I want to go to Delhi. ठीक है, मैं english बोलना चाहता हूँ, I want to speak English. मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ, I want to meet you. ठीक है, ऐसे आप वांट का यूज करेंगे। अगर हम कहें कि नहीं चाहता, तो इसमें क्या आ जाएगा, वही डूड आ जाएगा प्रेजेंट में, I don't want to read. ठीक है, अगर हम करते हैं ही she it की बात तो हमारा डजेंट आ जाएगा। ये आप अच्छे से समझ रहे हैं। अगर आप वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो पहले चैनल पे जाके बाकी के वीडियो भी जरूर देख लेना इस वीडियो को देखने के बाद। अब आ गया डोंट, क्या आप पढ़ना चाहते हो तो डू आगे आ जाएगा हमारा, do I want to read, why do I, why do I want to read. ठीक है, समझ आया कि आपको कैसे वांट का यूज करना है। I hope अच्छे से समझ आ गया होगा आपको। अब जो भी आप अपनी लाइफ में करना चाहते हैं उसको वांट से यूज कीजिएगा। आज के बाद ऐसे सेंटेंसेस आप हिंदी में नहीं बोलेंगे, english में ही बोलने की प्रैक्टिस कीजिएगा। अब देखते हैं वांटेड का यूज। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी, अच्छी लग रही है और आपको सीखने में मजा आ रहा है तो आप लाइक कर लीजिएगा वीडियो को। अब वांटेड चाहता था, यानी कि मैं अपनी लाइफ में कुछ करना चाहता था, तो I want, I wanted का मतलब होता है पास्ट की बात हो रही है यहाँ, पास्ट की बात, यानी कि आप कुछ करना चाहते थे। इसका स्ट्रक्चर क्या होगा? सब्जेक्ट, वांटेड टू, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। ठीक है, समझ आया? जैसे मैं english बोलना चाहता था, मैं अंग्रेजी बोलना, सब चाहते हैं बोलना, तो प्रैक्टिस कीजिएगा तभी आएगी, ऐसे नहीं आएगी, वीडियो देखने से कुछ नहीं होने वाला। तो आई क्या है, मैं अब चाहता था के लिए क्या लगेगा, वांटेड टू। मैं बहुत आराम से सिखा रही हूँ आपको, इसलिए धीरे धीरे सीखना, लेकिन अच्छे से प्रैक्टिस करना। सब कुछ डिपेंड किस पे करता है, प्रैक्टिस पे। I wanted to speak English. ठीक है, मैं तुमसे मिलना चाहता था, I wanted to meet you. मैं तुमसे बात करना चाहता था, I wanted to talk to you. मैं तुम्हारे घर आना चाहता था, I wanted to come to your place. ठीक है, ऐसे आप सेंटेंसेस बारी बारी से बनाएंगे। मैं पानी पीना चाहता था, I wanted to drink water. मैं चाय लेना चाहता था, I wanted to take tea. ठीक है, ऐसे सेंटेंसेस बोलेंगे आप। ये हो गया हमारा पॉजिटिव सेंटेंस। अब नेगेटिव की बात करते तो क्या आएगा, डिडंट। पास्ट में क्या आता है, did. Did not, did not को हम शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं डिडंट।
I didn't want. अब यहाँ वांटेड नहीं आएगा, वांट टू आएगा। जब डिड होता है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखता है, वांट टू Speak English. ठीक है, अगर हम क्या की बात करेंगे तो डिड आगे आ जाएगा। अगर हम डब्ल्यू एच फैमिली की बात करें तो डब्ल्यू एच फैमिली प्लस हमारी हेल्पिंग वर्ब प्लस वांट, उसके बाद हमारा जो भी वर्ब होगी पढ़ना, लिखना, बैठना, उठना, वो लगेगी, उसके बाद ऑब्जेक्ट लगेगा। ये आज हमने वांट के सारे यूजेस पढ़े। I hope video आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।